हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए आपकी Dancing doll भी आपका मोस्ट वेलकम कर रही है इस वीडियो में। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं अपने Dancing doll या फिर Fuchsia प्लांट के बारे में, जो कि बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और आ, सर हर नर्सरी में आपको नहीं मिलने वाला, लेकिन जिस भी नर्सरी में मिलता है तो उनकी लूट मच जाती है, तुरंत ही आते ही ये बिक जाते हैं। तो देखिए आज की केयर वीडियो हमारी इन्हीं पर है। तो सबसे पहले दिखा देती हूँ आपको एक छोटा सा ओवरव्यू कि कितने खूबसूरती के साथ में इनमें फ्लावर आ रहे हैं और इनके बर्ड देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। ये देखिए और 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 ये देखिए एक ये पर्पल वाले, ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। और इसी के साथ में ये वाले, और अभी एक वैरायटी मेरी ब्लूम नहीं करी है, वो है ये। ये थोड़ा सा ब्लैकिश, देखिए इनकी लीफ कितनी अलग है। तो मैं बता दूँ इसको मैंने कहाँ से परचेज़ किया है, इसको आप लोगों को पता है कि ये दो प्लांट मैंने जो आप देख रहे हैं ये मट्टी के गमलों में लगे हुए हैं, ये मैंने परचेज़ किए थे नैनीताल से। और नैनीताल से मैंने वैसे चार प्लांट बाय किए थे जब बहुत ज़्यादा रेन हो रही थी, यही सितंबर के महीने में मैं गई थी नवरात्रि के समय, तभी मैंने ये परचेज़ किए थे। और वहाँ से मैं चार प्लांट लाई थी, दो प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाए और उन्हीं की कटिंग मैंने बना ली थी क्योंकि मुझे लग रहा था कि वो स्टेम गल जाएगी, तो उनको मैंने देखिए ये यहाँ पे लगाया। एक ये प्लांट है हमारा और एक ये प्लांट है, ठीक है। तो इस तरीके से ये मैंने नैनीताल के लिए हुए मेरे प्लांट हैं। और ये देखिए ये दोनों मिट्टी में लगे हुए हैं जिसमें मैंने वर्मी कंपोस्ट तो नहीं डाला है, थोड़ी मेरे पास पत्तियों की खाद थी तो उनमें लगाया है। और जो ये वाले आप देख रहे हैं छोटे गमलों में, तो इनकी देखिए मैंने सॉइल कैसे बनाई है, ये मैंने वही अजेलिया वाली सॉइल ली है। ये देखिए पत्तियों की खाद, और देखिए ये पत्तियों की खाद है और इसमें बालू है, राइस हस्क है, इस तरीके की है। तो मोस्ट प्रोबेबली ये हो सकता है कि ये हमारे समर में बच जाएं और ये मट्टी में लगे हुए शायद रेनी सीज़न आने आने तक शायद ख़त्म हो जाए। लेकिन मैं चाहूँगी कि इनकी कटिंग बना लूँ। इतना घना ये पौधा कैसे हुआ, किसी ने मुझसे कमेंट किया था। तो देखिए मैं इनकी लगातार मैंने इनको पूरी विंटर मैंने फ्लावर नहीं लिए, दिसंबर के बाद मैंने इसकी पिंचिंग बंद की थी और जब बहुत ज़्यादा कोहरे होने लगे थे। तो आप देखिए तो मैंने इसमें कितनी पिंचिंग करी हुई है, देखिए उसी की वजह से इसमें बहुत सारे सूट्स हुए हैं। और इनको ग्रो करना काफ़ी इजी, अगर आपके पास प्लांट है तो छोटी-छोटी कटिंग भी लग जाती है। देखिए मैंने कटिंग लगाई हुई है, तो कटिंग के थ्रू ये बहुत जल्दी प्रोपागेट हो जाते हैं, पर ये सीड्स के थ्रू भी होते हैं। देखिए इनके सीड्स यहीं पर बनते हैं, ये देखिए, ये देखिए इसको आपको हटाना भी ज़रूरी है अगर आप लगातार फ्लावरिंग लेना चाहते हैं तो। देखिए जैसे ये फ्लावर स्पेंड हुआ है और इसी के साथ में देखिए यहाँ सीड पॉट बनेगा। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो फिर सीड ले सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगी सीड से बहुत अच्छे से ये ग्रो नहीं होते। अब ये देखिए एक मेरा आ, ये देखिए ये डोंग टूटी हुई है, तो मैं बता ही देती हूँ ये टूट ही गई है। तो ये देखिए पूरी टूटी हुई है, ज़रा सी से लगी थी ये, ये देखिए।
इस तरीके से आपको लेनी होती है और ये पहले तो आप फ्लावर्स हटा दीजिए इनके ऊपर से। इस तरीके से ये फ्लावर्स आप हटा दीजिए, कलियाँ हटा दीजिए, क्योंकि जितनी भी एनर्जी है वो इनकी स्टेम्प में लग जाए और ये नीचे से आप ये पूरी लीव्स हटा दीजिए। इस तरीके से हटा दीजिए और यहाँ से मैं अभी कट कर दूँगी और इसी प्लांटर में मैं इनको एक से दो इंच तक मतलब यही नोड से ही आपकी जड़ आती है तो इतना इनको डालना ज़रूरी है। तो ये अभी मैं लगा लूँगी। तो ये हो गया। अब इनको वही बिल्कुल अजेलिया के जैसे ही केयर है, कोई ज़्यादा खास केयर नहीं करनी होती है। किसी ने अजेलिया में मुझसे कहा था कि ये साल दर साल नहीं चलते हैं। जी हाँ बिल्कुल सही बात है कि ये बहुत साल तक जैसे गुड़हल वगैरह है, ये आपके छः साल, सात साल चल जाते हैं, पर अजेलिया है, Fuchsia है, ये सारे लगातार आपको नहीं चलते। जैसे डहलिया वगैरह होते हैं ना कि हम इनकी लगातार कटिंग लगाते रहते हैं, गुलदाउदियों की लगातार कटिंग लगाते रहते हैं तो वो हमारे पास रहते हैं। वैसे ही अगर आप इनकी टाइम रहते ही कि जैसे ये प्लांट ख़त्म होने वाला है, वैसे ही आप कटिंग लगा लीजिए तो ये प्लांट आपके पास सालों साल रह सकता है। मेरा उस वीडियो में कहने का मतलब यही था कि सालों साल रहने का मतलब यही होता है ना कि आप जैसे ही आपको लग रहा है कि ये प्लांट डैमेज होने वाला है तो आप तुरंत उसकी कटिंग लगा लीजिए और उनको थोड़ा सा शेडी एरिया प्रोवाइड करा दीजिए। अगर गर्मियों में भी आप चाहते हैं कि कटिंग लग जाए, अगर एसी वगैरह है आपके यहाँ तो उनमें भी रख के आप इनकी जो है कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। बस इतनी ही सी केयर अगर आप कर लीजिए और फंजीसाइड का स्प्रे रेनी सीज़न में करते रहिए, ओवर वाटरिंग मत करिए क्योंकि इनको ओवर वाटरिंग से इनमें क्या होता है कि इनकी यहाँ पे जड़ें जो है एकदम अजीब सी हो जाती हैं, गलने से लगती हैं और इनकी लीव्स इतनी छोटी छोटी सी हो जाती हैं कि आपको लगेगा ये प्लांट बिल्कुल जाने वाला है। यही सेम कंडीशन मेरे इन दो प्लांट के साथ में भी हुआ था क्योंकि उस समय बहुत तेज़ पानी बरस रही थी, मुझे लगा था ये दो प्लांट भी नहीं बचेंगे, लेकिन मैंने इनको शेड में रखा, लगातार इनमें फंजीसाइड का स्प्रे किया, थोड़ा सा जिंक का स्प्रे किया जिससे इसकी इम्यूनिटी बढ़ सके और ये प्लांट मेरे बच गए। तो बस फ्रेंड्स आपको भी बस इतना ही करना है। अगर Fuchsia है आपके पास तो इस तरीके से केयर करिए और अगर मट्टियाँ रखी हैं आपने, मट्टियों में लगाया है तो यहाँ पे मल्चिंग कर दीजिए, लेकिन पानी देने से पहले फिर से देख लीजिएगा मल्च हटाकर कि वो प्लांट जो है ओवर वाटर तो नहीं हो रहा है, कि उसकी मट्टियाँ गीली तो नहीं हो रही हैं। मट्टी गीली है तो फिर मत दीजिए, बस यही काम करना है और आपके पास भी ये Fuchsia बिल्कुल मेरे जैसे ही ब्लूम करेगा। ओके, और फर्टिलाइज़र की बात करूँ तो डीएपी के अलावा मैं और कोई फर्टिलाइज़र नहीं देती। मैंने बताया हुआ है कि इसमें पत्तियों की खाद है तो कुछ और ज़्यादा एक्स्ट्रा देने की ज़रूरत नहीं है आपको। बस किसी ने एक ये भी कमेंट किया था कि मेरे में फ्लावर नहीं आ रहे हैं, अगर आपका प्लांट अभी कटिंग के थ्रू लगा होगा तो भी इनमें फ्लावर नहीं आएंगे। जब प्लांट मेच्योर होता है तो ही फ्लावरिंग के स्टेज में वो आता है। तो ये देखिए, और नैनीताल में या हमारे काठमांडू में भी ये बहुत जो काठमांडू एरिया है, वहाँ पर भी ये आपको रोड साइड में ऐसे ही लगे मिल जाएँगे, क्योंकि वेदर की बात होती है, वहाँ का क्लाइमेट ऐसा होता है कि वहाँ पे चल जाता है। हमारे यहाँ का क्लाइमेट तो 45 डिग्री से भी ऊपर जाता है, इस वजह से इनको बचा पाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन थोड़ी सी आप अगर इनमें केयर कर लीजिए तो ये बच जाते हैं। तो होप है फ्रेंड्स आपको Fuchsia प्लांट और खूबसूरत से ये Fuchsia प्लांट बहुत ही अच्छे लगते हैं, जिनको झुमका फूल भी बोलते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल झुमके की जैसे लगते हैं। तो बस इसी को दिखाते हुए मैं अपने वीडियो को कर रही हूँ नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.